Khwaja Moinuddin Chishti Ka Jeevan. Hazret Khwaja Moinuddin Chishti Ajmeri Chishtiya सिलसिले के महान सूफियों में से हैं। ख्वाजा साहिब को सैयद मोइन अल दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी के रूप में याद किया जाता है। आपके पिता प्यार से आपको हसन कहते थे, इसलिए आपके नाम के साथ हसन जुड़ गया। आपका संबंध सूफियों के चिश्ती सिलसिले के साथ था, इसलिए आपको चिश्तिया कहा जाने लगा। आपका जन्म सजिस्तान यानी ईरान के कस्बे संजर में हुआ, इसलिए आपको संजरी कहकर पुकारा जाता है। कुछ इतिहासकारों का विचार है कि आपका जन्म इस्फहान यानी ईरान में हुआ, पर आपकी परवरिश संजार में हुई, जो संजर नाम से मशहूर है। आपने ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा हिंदुस्तान में राजस्थान के अजमेर शहर में बिताया और इस शहर को भारत में चिश्तिया सिलसिले की तालीम का केंद्र बनाया, इसलिए आपको ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी भी कहा जाता है। ख्वाजा साहिब की शुरू की ज़िंदगी के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती। फिर भी ज़्यादातर इतिहासकारों का ख्याल है कि आपका जन्म 1142 ईस्वी में हुआ। आपके पिता का नाम सैयद गयासुद्दीन है, जिनका संबंध कई पीढ़ियों पीछे हज़रत मोहम्मद साहिब के दामाद हज़रत अली के साथ जोड़ा जाता है। आपके पिता संजर के अमीरों में से एक थे। दुनिया की दौलत के साथ साथ आप रूहानी दौलत से भी मालामाल थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन की माता बीबी उम्मलवरा बहुत नेकदिल औरत थी। ख्वाजा साहिब के माता पिता का दुनिया के बजाय रूहानियत की तरफ ज़्यादा झुकाव था, इसलिए आपको ऐसे नेक ख्याल विरासत में मिले जिन्होंने आपकी रूहानी ज़िंदगी के लिए एक मजबूत बुनियाद तैयार कर दी। आपके दो सगे भाई भी थे। ख्वाजा मोइनुद्दीन बचपन से ही बहुत संजीदा मिजाज के थे। आप में ना तो बच्चों वाली शोखी थी, ना ही आपको बच्चों के साथ मिलकर मौज मस्ती करने का शौक था। कहा जाता है कि आप अक्सर अपनी उम्र के बच्चों को घर बुला लेते और उन्हें खाना खिलाकर बहुत खुश होते। कहा जाता है कि एक बार ईद के दिन आप खूबसूरत पोशाक पहनकर नमाज पढ़ने के लिए ईदगाह जा रहे थे कि रास्ते में एक अंधा लड़का दिखाई दिया जिसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे। आपका दिल पसीज उठा। आपने उसके कपड़े पहनकर अपने कपड़े उसको पहना दिए और ईदगाह में नमाज गुजारने के लिए उसको साथ ले गए।
गरीबों के लिए आपके घर के दरवाजे हमेशा खुले रहते थे। इस तरह बचपन से ही आप ज़रूरतमंदों की मदद करके बहुत खुश होते थे। ख्वाजा साहिब के पिता बहुत बड़े विद्वान थे, इसलिए आपकी शुरू की तालीम पिता की देखरेख में घर में ही हुई। आपने नौ साल की उम्र में ही कुरान शरीफ ज़बानी याद कर लिया था। बाद में आपके पिता ने आपको संजर के एक मदरसे में दाखिल करवा दिया, जहां आपको कुरान शरीफ की तालीम के साथ साथ हज़रत मोहम्मद साहिब के फरमानों पर आधारित हदीस के बारे में पूरी जानकारी हासिल हो गई। आपकी उम्र सिर्फ पंद्रह साल की ही थी जब आपके पिता का इंतकाल हो गया। इसके दो महीने बाद आपकी माता का भी इंतकाल हो गया। पिता की जायदाद में से एक बाग और एक पन चक्की, यानी पानी से चलने वाली अनाज पीसने की चक्की, आपके हिस्से में आई और आप इनसे होने वाली आमदनी से ही अपना गुजारा करते रहे। जिंदगी में इनकलाब। ख्वाजा साहिब को शुरू से ही फ़कीरों, सूफियों और दरवेशों की संगति का बहुत शौक़ था। जब भी आपको किसी औलिया, संत महात्मा की संगति का मौका मिलता, आप उनकी बहुत इज्जत करते। आपको प्रभु के प्यारों की संगति से अजीब सी खुशी मिलती। एक दिन आप बागबानी कर रहे थे कि मशहूर दरवेश हज़रत इब्राहिम कंदूजी वहां पहुंचे। जैसे ही आपने उस बुजुर्ग को देखा, आप बड़े अदब से पेश आए। आपने दौड़कर उनके हाथ को प्यार से चूम लिया। जिस तरह आप हर मुसाफिर की खातिरदारी किया करते थे, उसी तरह आपने अपना काम छोड़कर उन्हें अंगूरों का एक गुच्छा भेंट किया और खुद उनके चरणों में बैठ गए। हजरत ने अंगूरों के कुछ दाने मुंह में डाले और खुश होकर फरमाया, बेटा, जिस बाग को तुम पानी दे रहे हो उसमें आज बहार है तो कल पतझड़ हो जाएगी। वह मेहरबान अल्लाह तुम्हें ऐसा बाग बख्शेगा जिसके पेड़ों पर कयामत की गर्म हवाओं का भी असर नहीं होगा। जो कोई एक बार उन पेड़ों का फल खा लेगा, फिर वह दुनिया की बड़ी से बड़ी नेमत की ओर आंख उठाकर भी नहीं देखेगा। इसके बाद हज़रत इब्राहिम ने जेब में से रोटी का एक सूखा टुकड़ा निकालकर मोइनुद्दीन के मुंह में डाल दिया और आप बाग में से बाहर निकल गए।
सियर उल आरिफिन के अनुसार उस मस्त फ़कीर ने मोइनुद्दीन के दोनों हाथों को चूमा और तिलों के कुछ दाने चबाकर उसके मुंह में डाल दिए, जिससे उसके अंदर रूहानी नूर प्रकट हो गया। हज़रत मोइनुद्दीन के मन में इंकलाब आ गया। उन्हें ऐसा महसूस होना शुरू हुआ जैसे कायनात की हर चीज़ फजूल हो। इस घटना ने आपकी आगे की ज़िंदगी का सफ़र आसान कर दिया। दूसरे दिन आपने अपना बाग और चक्की बेची और सारी रकम गरीबों और ज़रूरतमंदों में बांट दी। दुनिया वाले आपके फैसले पर बहुत हैरान थे, पर आपके मन के किसी कोने में उजाले की ऐसी किरण फूट पड़ी थी जिसके सामने हर तरह की बाहर की रोशनी अंधेरा ही थी। आप खुरासान से निकलकर सबसे पहले समरकंद और फिर बुखारा गए, जो उस वक्त इस्लामी तालीम के केंद्र थे। यहाँ आपको किन किन उस्तादों की संगति नसीब हुई, इसके बारे में पूरी जानकारी नहीं मिलती, पर ऐसा माना जाता है कि आपको मौलाना हसामुद्दीन बुखारी और मौलाना शरफुद्दीन की संगति से खास फ़ायदा हुआ। मौलाना हुसामुद्दीन से आपको जुब्बा यानी लंबा अंग रखा और दस्तारे फजीलत यानी सम्मानित करते हुए सिर पर दस्तार बांधना हासिल हुए। आपके अंदर रूहानियत की बड़ी तलब थी, इसलिए आप रूहानी राह की जानकारी के लिए रहबर की तलाश में निकल पड़े। ग्यारह सौ छप्पन ईस्वी में आप इराक पहुंचे, जहां आपकी मुलाकात हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी से हुई। भेंट के दौरान गौस पाक यानी हज़रत जिलानी ने फरमाया कि यह नौजवान एक बहुत बड़ी हस्ती के तौर पर जाना जाएगा, लाखों लोगों के प्रेम, इबादत और प्रेरणा का स्रोत बनेगा। लोग इसके ज़रिए मंजिल मकसूद पर पहुंचेंगे। इराक से आप मक्का मदीना के लिए रवाना हुए। अरब से वापस आते हुए आप शायद ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में बगदाद पहुंचे, जहां ख्वाजा उस्मान हारूनी तशरीफ़ रखते थे। बगदाद में ही आप ख्वाजा उस्मान हारूनी के मुरीद बने। Khwaja Moinuddin Chishti अनीसुल अरवाह में लिखते हैं, इस नाचीज़ अल्लाह के बंदे मोइनुद्दीन हसन संजरी ने बगदाद में ख्वाजा जुनैद बगदादी की मस्जिद में, जहां कई औलिया और शेख मौजूद थे, ख्वाजा उस्मान हारूनी की कदम बोसी की।
मुर्शिद ने खुश होकर आपको अपने सीने से लगा लिया और रूहानी दौलत से मालामाल कर दिया। मोइनुद्दीन के मन से अज्ञानता के सब पर्दे दूर हो गए और मन ज्ञान के प्रकाश से भर गया। मुर्शिद ने फरमाया कि जो कुछ मेरे पास था, मैंने मोइनुद्दीन के सुपुर्द कर दिया है। हज़रत Khwaja Moinuddin Chishti के मुरीद ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, जिन्हें बाद में ख्वाजा साहिब ने अपना खलीफा भी बनाया, लिखते हैं, मेरे मुर्शिद ने शुरू के दिनों में इतनी इबादत की और नफ्स यानी मन को काबू में करने के लिए इतनी सिर तोड़ कोशिश की जिसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। आप बहुत कम खाते और बहुत कम सोते थे। आप सिर्फ एक चादर अपने पास रखते थे। जब वह फट जाती तो उसे अपने हाथ से सिल लेते थे। आप अपने नफ्स पर जीत हासिल कर चुके थे और हलीमी, प्यार और सब्र के पुंज बन चुके थे। अनीसुल अरवाह में इस घटना का होना बगदाद शहर में बताया है। मुर्शिद की खिदमत यानी सेवा। हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी ने जब मोइनुद्दीन को अपना मुरीद बनाया तो फरमाया, हसन अब हमारे पास ही रहा करो। आपने सिर झुकाकर कहा, जैसा आपका हुक्म। तब से आप मुर्शिद की खिदमत में लग गए। कहा जाता है कि इस दौरान आप लगातार सात सात दिन रोज़े रखते और आठवें दिन आटे की एक रोटी पानी में भिगोकर खाया करते थे। शरीर पर एक कपड़ा होता था जिसे फट जाने पर पैबंद लगाकर पहना करते थे। बीस साल तक आपने मुर्शिद की खिदमत की, जगह जगह उनके साथ सफ़र किया। जहां भी मुर्शिद जाते आप साए की तरह साथ साथ जाते। इन यात्राओं का मकसद लोगों को सच की राह पर चलने की तालीम देना और दिल में खुदा के लिए मोहब्बत पैदा करना था। सफ़र के दौरान आप मुर्शिद का सामान अपने सिर पर उठाकर चलते थे। उनकी खिदमत से हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी इतने खुश हुए कि आपने फरमाया, मोइनुद्दीन खुदा का महबूब है और मुझे इसकी मुरीदी पर फ़ख्र है। इसके बाद मुर्शिद आपको साथ लेकर हज के लिए रवाना हुए। फिर हज़रत उस्मान हारूनी मोइनुद्दीन को लेकर मदीना पहुँचे। फिर मदीना से होते हुए आप वापस बगदाद आ गए। उसके कुछ समय बाद आपका अपने मुर्शिद से रुखसत होने का वक्त आ गया। मुर्शिद ने आपको कंबल, खिरका यानी एक लिबास, नालेन यानी पाँव की खड़ाओ, असा यानी हाथ में पकड़ने की छड़ी व मुसल्ला यानी नमाज पढ़ने की दरी दिया और फरमाया, मोइनुद्दीन, हमने तुम्हारे दर्जे को उस बुलंदी तक पहुंचा दिया और अब तुम अपनी जिम्मेदारी महसूस करना। जो कुछ मैंने कहा है उस पर अमल करना ताकि मैं क़यामत के वक्त खुदा के सामने शर्मिंदा ना हो सकूं। सच्चा मुरीद वह है कि जो कुछ अपने पीर से सुने उस पर पाबंद रहे और उसे पूरी तरह याद रखे। हमने अपने पुरखों की तरफ से ये यादगार जो तुमको दिए हैं, इनकी हिफाजत ऐसे ही करना जैसे हमने की है, और जिसको तुम इस काबिल समझो कि वह इन तोहफ़ों की हिफाजत कर सके, उसको हमारी यह यादगार देना। दुनिया का लालच ना रखना, आबादी से दूर अलग रहना और किसी से कुछ उम्मीद नहीं करना। यह फरमाकर आपने गरीब नवाज यानी बेसहारों का सहारा को अपने सीने से लगा लिया और फरमाया, मैंने तुमको खुदा के सुपुर्द किया। यह उनकी तरफ से एक इजाज़तनामा था। इसके बाद आपको अकेले मदीना और मक्के में हाज़िरी देने का हुक्म दिया। मक्का और मदीना की यात्रा करके गरीब नवाज वापस बगदाद पहुँचे। उस वक्त आपके पीरो मुर्शिद ने आपको फरमाया, मैं इस जगह से कुछ दिन बाहर नहीं आऊँगा, मगर तू चाश्त यानी देर सुबह के वक्त आया कर, ताकि तुझसे फ़कीरी के बारे में बयां करूं, ताकि मुरीदों और फ़र्जंदों यानी रूहानी वंशज के लिए मेरे बाद यादगार हो। मोइनुद्दीन रोज़ाना हाजिर होते और जो कुछ मुर्शिद की ज़ुबान मुबारक से सुनते लिख लेते थे। इसलिए आपने मुर्शिद की 28 मजलिसों की तालीम जमा करके अनिसुल अरवा लिखी और इसे मुर्शिद के हुक्म से अपनी रूहानी विरासत में शामिल किया। वह तालीम कुछ इस तरह से है। एक, ईमान नंगा होता है। ईमान का लिबास इबादत व परहेज़गारी यानी संयम है। इसलिए जो इंसान यह कहता है कि ईमान कम या ज़्यादा होता है, बिल्कुल गलत कहता है। ईमान में कोई कमी या ज़्यादती नहीं होती। दो, सदका यानी दान देने को बहुत अहमियत दी गई है। हदीस में कहा गया है कि दान देना कुरान शरीफ पढ़ने से अच्छा है, क्योंकि यह दोज़ख की आग से बचाता है।
तीन, दुनिया की हर ख्वाहिश से अपने आप को दूर रखना। औलिया अल्लाह व खुदा के दोस्त वही लोग बन पाए जिन्होंने नफ्स यानी मन को उन ख्वाहिशों से दूर रखा जिनसे उनके जिस्म को कोई आराम या सुख मिल सके। चार, शराब बिल्कुल हराम यानी नाजायज़ है, चाहे कम पी जाए या ज़्यादा। खुदा की लानत है उस इंसान पर जो शराब पिए या शराब बेचे, वह शराब की कमाई अपने काम में लाए। पाँच, दरवेशी यह है कि इंसान अपने नफ्स यानी मन को काबू में करे व खुद को हर तरह के ऐशो आराम से दूर रखे, लेकिन किसी दूसरे इंसान को ज़रा सी भी तकलीफ पहुंचाने का ख्याल भी ना आने दे। छः, रात की इबादत मौत के बाद की तमाम मंजिलों में नूर पैदा कर देती है। करामातें। अन्य कामिल दरवेशों की तरह हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती के साथ भी कई करामातें जुड़ी हुई हैं। जो दरवेश अल्लाह के साथ विसाल करके अल्लाह का रूप हो जाता है, वह चाहे तो अल्लाह की इजाज़त से कुछ भी कर सकता है, लेकिन वह अल्लाह की रज़ा का रूप हो जाता है। जबकि करामात करना अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहने की बजाय अल्लाह का शरीक यानी साझीदार बन जाने के बराबर है, क्योंकि ख्वाहिश कौन पैदा करता है? हमारा मन। इसलिए जब हम अल्लाह या किसी दरवेश से कोई ख्वाहिश पूरी करवाना चाहते हैं तो उस दरवेश को और अल्लाह को अपने मन की मर्ज़ी के मुताबिक चलाने की कोशिश कर रहे होते हैं। हम अपने मन को उनकी रज़ा से ऊंचा समझते हैं। मौलाना अलहाज वाहिद बख्श सियाल चिश्ती के अनुसार ऊंचे दर्जे के दरवेशों ने करामातें नहीं दिखाई, क्योंकि करामातें निचले दर्जे की चीज़ें हैं। करामातें दिखाने से रूहानियत में कमी आती है। ज्यों-ज्यों साधक ज़ाते हक यानी प्रभु की तरफ तरक्की करता है, वह खुद ब खुद करामात से ऊपर उठता जाता है। ज़ाते अल्लाह में अभेद हो चुका दरवेश राज़ी ब रज़ा रहना पसंद करता है, करामातें दिखाना नहीं। ख्वाजा मोइनुद्दीन के मुरीद और खलीफा हज़रत बख्तियार काकी ने फरमाया है कि मर्द कामिल वह है जो आखिरी मकाम पर पहुंचकर भी करामात में ना पड़े। इसमें कोई शक नहीं कि कामिल दरवेश अपने मुरीदों को सच्चाई और अल्लाह से इश्क के रास्ते पर कायम रखने के लिए उनकी कई तरह से मदद करते हैं, और उनकी सबसे बड़ी करामात होती है दिल में अल्लाह की मोहब्बत के बीज बोना और फिर इसे पानी दे देकर पेड़ का रूप बनाने में मदद करना।
अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना सिखाना ही सच्चे दरवेशों की सच्ची करामात है। इसीलिए कहावत है कि पीर नहीं उड़ते, मुरीद उन्हें उड़ाते हैं। यानी गुरु तो करामातें नहीं करते, लेकिन उनके चेले उनके साथ कई तरह की करामातें जोड़ देते हैं। Khwaja Moinuddin Chishti की सबसे बड़ी करामात खुद अल्लाह के साथ विसाल करके दूसरों को विसाल करने में मदद करना था। आपकी सबसे बड़ी करामात कामिल दरवेश ख्वाजा बख्तियार काकी थे, जिन्होंने आगे बाबा फरीद को अल्लाह के साथ विसाल करने और बाबा फरीद ने हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के विसाल की करामात की। शादी और संतान। इतिहासकारों के अनुसार आपने लंबी उम्र में बीबी उम्मत उल्लाह के साथ पहली शादी के कुछ साल बाद बीबी इस्मत के साथ दूसरी शादी की। इन शादियों से आपके तीन बेटे हुए, ख्वाजा फ़खरुद्दीन अबुल खैर, ख्वाजा ज़ियाउद्दीन अबू सैयद और ख्वाजा हिसामुद्दीन अबू सालेह। आपके घर एक बेटी ने भी जन्म लिया जिसका नाम बीबी हफीज़ जमाल था। आपके तीनों बेटे दरवेशी के रंग में रंगे हुए थे और आपकी बेटी हमेशा खुदा की इबादत में लगी रहती थी। विसाल की रात। इतिहासकारों के अनुसार Khwaja Moinuddin Chishti ने 16 मार्च 1238 ईस्वी को अजमेर में इस फ़ानी देह को छोड़ दिया। उस समय आपकी उम्र छियानवे साल थी। गौरतलब है, अलग-अलग इतिहासकारों ने आपके इंतकाल की अलग-अलग तारीख दी है। कहा जाता है कि शाम की नमाज के बाद आपने रात को अपने हुजरे यानी कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया और हुजरे यानी कमरे के बाहर बैठे मुरीदों को रात भर गैबी आवाज़ सुनाई देती रही। ऐसा मालूम होता था मानो आप वज़्द यानी आनंद मग्न की हालत में हो। सुबह हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन गुर्देज़ी के दरवाज़ा खोलने पर मालूम हुआ कि आप इस फ़ानी दुनिया को छोड़ चुके थे। नमाज ए जनाजा के बाद उन्हें उसी जगह दफन किया गया जहां वह इबादत किया करते थे। आज आपकी मज़ार उसी जगह पर है। ख्वाजा हुसैन नागौरी ने उस जगह पर मकबरा बनवाया और बाद में महमूद खिलजी ने 1455 ईस्वी के करीब उस जगह आलीशान मकबरा बनवा दिया।
मकबरे में दाखिल होने के लिए एक ऊंचा दरवाज़ा बनाया गया, जिसे बुलंद दरवाज़ा कहते हैं। शहंशाह अकबर मकबरे की ज़ियारत के लिए आया तो उसने बहुत बड़ी देग ख्वाजा की दरगाह को भेंट की। बाद में अकबर का बेटा जहांगीर कुछ दिनों के लिए अजमेर में रहा और उसने अकबर से कुछ छोटी देग दरगाह को भेंट की। बादशाह अल्तमश भी हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती की दिल से कद्र करता था। ख्वाजा साहिब के सफ़र। ख्वाजा साहिब के मुताबिक सफ़र चार तरह के हो सकते हैं। पहला, किसी मकसद को पूरा करने के नज़रिए से किया जाने वाला सफ़र। दूसरा, दिली तस्कीन यानी अंदरूनी तसल्ली के लिए किया जाने वाला सफ़र, ताकि खुदा को खुश किया जाए। तीसरा, तरीक़त का सफ़र यानी हज के लिए किया जाने वाला सफ़र। और चौथा, हकीकत की राह का सफ़र जो बिना किसी मुर्शिद के मुकम्मल नहीं हो सकता, जिसमें मुरीद हुक्म में रहते हुए खुदा को अपने करीब मानते हुए सफ़र करता है। ख्वाजा साहिब ने अपनी ज़िंदगी में हर तरह का सफ़र किया। रूहानियत की तालीम के लिए रहबर की खोज में सफ़र किया ताकि दिली तस्कीन मिल सके। आपने मुर्शिद के साथ 20 साल का लंबा सफ़र किया ताकि हकीकत की राह पर चल सके। इस दौरान आप मुर्शिद के साथ हज के लिए मक्का मदीना भी गए। फिर इसके बाद खुदा की तालीम लोगों तक पहुंचाने के मकसद से आपने हिंदुस्तान का सफ़र किया। एक, मुर्शिद के साथ 20 साल का लंबा सफ़र। मक्का, मदीना, औश और बुखारा 1166 से 1176 ईस्वी। अपने पीरो मुर्शिद के साथ गरीब नवाज फालूजा यानी इराक होते हुए मक्का पहुंचे। काबा की ज़ियारत यानी यात्रा के बाद मदीना गए। वहां से औश यानी रूस आकर शेख बहाउद्दीन ओशी से मुलाकात की। शेख औशी ने तालीम दी कि जो कुछ तुमको मिले खुदा की राह में देना, धन दौलत जमा मत करना, बल्कि खुदा के बंदों को खाना खिलाना ताकि खुदा के दोस्त बन जाओ। फिर बदखशां यानी अफगानिस्तान होते हुए बुखारा पहुंचे। इस सफ़र के दौरान मोइनुद्दीन चिश्ती साहिब को 10 साल तक अपने मुर्शिद के साथ रहने का मौका मिला। औश, सियोस्तान, दमिश्क का सफ़र 1176 से 1186 ईस्वी।
गरीब नवाज एक बार फिर अपने मुर्शिद के साथ दस साल के लंबे सफ़र के लिए निकले। इस दौरान आप सियोस्तान यानी रूस, दमिश्क यानी सीरिया, संजर यानी ईरान होते हुए वापस आ गए। रास्ते में हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज कस्बा कोहजूदी पहाड़ के नीचे तशरीफ़ लाए, जहां उनकी मुलाकात कादरी सिलसिले के संस्थापक हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी से हुई। वह करीब आठ हफ्ते उनके पास ठहरे। उस समय मोइनुद्दीन चिश्ती की उम्र करीबन पचास साल थी और हज़रत जिलानी नब्बे साल के थे। जब भी आंतरिक रूहानी राजों के वाकिफ़ दरवेश आपस में मिलते हैं तो उन्हें एक दूसरे की सोहबत से जो सरूर मिलता है उसका लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। इसके बाद आप अपने पीरो मुर्शिद के साथ वापस बगदाद आ गए। मुर्शिद के साथ सफ़र में 20 साल तक उनकी खिदमत करने के बाद बावन साल की उम्र में आपके मुर्शिद हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी ने आपको अपना जानशीन और खलीफा मुकर्रर फरमाया। मिरातुल असरार में लिखा है कि शेख अहदुद्दीन किरमानी और शेख शिहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी ने गरीब नवाज को खिरका यानी चोगा पेश किया। दो, मुर्शिद से विदा होकर ओश यानी रूस, इस्फहान यानी ईरान और मक्का मदीना का सफ़र ग्यारह सौ छियासी से ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी। हज़रत उस्मान हारूनी से खिलाफत व जानशीनी हासिल करने के बाद जब हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ ने सफ़र किया तो उस समय हज़रत हारूनी की उम्र बहत्तर साल की थी। उस ज़माने में गरीब नवाज़ सफ़र के दौरान अक्सर कब्रिस्तान में निवास करते थे। जिस जगह पर आपकी शोहरत यानी प्रसिद्धि हो जाती थी वहां से आप चुपचाप रवाना हो जाते थे कि किसी को खबर भी नहीं होती थी। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का मुरीद बनना। बगदाद से रवाना होकर आप औश यानी रूस पहुंचे और वहां से इस्फहान यानी ईरान तशरीफ़ ले गए। वहां आपकी मुलाकात हज़रत शेख महमूद इस्फहानी के साथ हुई। यहाँ एक अनोखी घटना घटी। आपको देखते ही एक नौजवान का आपकी तरफ झुकाव हो गया। जब आप इस्फहान से चलने लगे तो वह नौजवान आपके साथ चल पड़ा। जब वह सफ़र में आपके साथ साथ चलता गया तो आपने उससे पूछा, बेटा आखिर तुम्हें किस चीज़ की तलाश है? उसने जवाब दिया, मुझे सिर्फ आपकी नज़दीकी चाहिए। आपने कहा, मैं तो खुद दरवेशों का खिदमतकार हूँ, मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ?
नौजवान ने जवाब दिया, आप क्या हो यह तो अल्लाह ही जाने, पर आप मेरे मालिक हो और मैं आपका गुलाम हूं। इस बात का हज़रत के दिल पर बहुत असर हुआ और उन्होंने उसे अपने प्रेम की चादर में छुपा लिया। बाद में यही नौजवान हिंदुस्तान पहुंचकर आपका खलीफा बना और हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम से मशहूर हुआ। शेख फरीद, जो बाद में बाबा फरीद के नाम से मशहूर हुए, हज़रत काकी के ही मुरीद थे। तीन, मदीना से बगदाद होते हुए हिंद का सफ़र और पहली बार अजमेर में दाखिल होना, ग्यारह सौ इक्यानवे से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी। अपना सफ़र जारी रखते हुए आप इराक के शहर इस्तराबाद चले गए। वहाँ आपको कामिल दरवेश शेख नासिरुद्दीन की सोहबत हासिल हुई। शेख साहिब का ताल्लुक हज़रत बायज़ीद बिस्तामी के साथ था। आप दो ढाई महीने हज़रत नासिरुद्दीन की संगति में रहे और बाद में अफ़गानिस्तान के शहर हिरात तशरीफ़ ले गए। आप सारा दिन घूमते फिरते रहते, पर रात का वक्त हज़रत ख्वाजा अब्दुल्ला अंसारी के मज़ार पर गुजारते और सारी रात अल्लाह की इबादत में लगे रहते। यहाँ आपकी शोहरत चारों तरफ फैल गई और लोग भारी तादाद यानी संख्या में अजीबो गरीब फरियादें लेकर आपके पास आना शुरू हो गए। आपको यह बात पसंद न आई और आप चुपचाप वहाँ से सब्ज़वार तशरीफ़ ले गए। कहा जाता है कि सब्ज़वार यानी अफ़गानिस्तान का गवर्नर बहुत जालिम था और प्रजा उसकी बदमिजाजी से बहुत तंग थी। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन बेझिझक उसके बाग में चले गए। वहाँ आप नमाज में बैठ गए। इतने में अचानक गवर्नर आ गया और अपने मुलाजिमों को कहने लगा कि इस फ़कीर को यहाँ क्यों रहने दिया, बाग से बाहर क्यों नहीं निकाला। ख्वाजा गरीब निवाज ने जब हाकिम की ओर नज़र उठाकर देखा तो आपका जमाल और जलाल देखकर वह ज़मीन पर गिर पड़ा। होश आने पर निहायत ही शर्मिंदा हुआ और माफ़ी मांगने लगा। ख्वाजा साहिब ने चंद कलमे नसीहत के फरमाए। इन कलामों का ऐसा गहरा असर हुआ कि उसका कायाकल्प हो गया, वह आपका मुरीद बन गया। उसने बहुत बड़ी रकम और बहुत सारा साजो सामान मुर्शिद को भेंट किया। देखते ही देखते आपने वह सब कुछ ज़रूरतमंदों में बांट दिया।
हिंदुस्तान पहुंचना। बल्ख के बाद हज़रत मोइनुद्दीन गजनी पहुंच गए। आप कुछ दिन यहाँ ठहरे। आपको हिंदुस्तान जाकर सूफी मत का प्रचार करने की दिव्य प्रेरणा अंदर से मिली। आप 1191 से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में पंजाब में लाहौर तशरीफ़ ले आए। यहाँ आप एक मशहूर सूफी दरवेश सैयद अली हिजवीरी की मज़ार पर गए, जो दाता गंज बख्श के नाम से मशहूर थे। इसके बाद आप मुल्तान चले गए, जो इल्म और रूहानियत का बहुत बड़ा केंद्र था। यहाँ आपने आम बोलचाल वाली हिंदुस्तानी भाषा सीखी ताकि हिंदुस्तान के लोगों की बात समझ सकें और उन्हें अपनी बात समझा सकें। मुल्तान के बाद कुछ वक्त के लिए आप दिल्ली गए और वहाँ से राजस्थान के ऐतिहासिक शहर अजमेर तशरीफ़ ले गए। उन दिनों यहाँ पृथ्वीराज चौहान की हुकूमत थी। हज़रत मोइनुद्दीन ने अजमेर के पास एक गैर आबाद जगह पर अपनी झोपड़ी बना ली। शुरू में राजपूतों ने आपका विरोध किया, पर धीरे धीरे आपकी रूहानी शख्सियत और अल्लाह के प्रेम के उपदेशों का लोगों पर असर होना शुरू हो गया। ख्वाजा साहिब के खिताब। ख्वाजा साहिब को औलियाओं का सरताज कहा जाता है। आपको लोग गरीब नवाज, बेसहारों का सहारा, अल्लाह का प्यारा मानते हैं। आपको मुइन अल हिंद कहा जाता है, क्योंकि हिंदुस्तान के बेशुमार लोगों ने आपकी इलाही तालीम से फ़ायदा उठाया। कुछ और खिताब जो उन्हें दिए गए हैं, पहला अताए रसूल यानी पैगंबर का उपहार, दूसरा ख्वाजाए अजमेर यानी अजमेर वाले ख्वाजा, तीसरा हिंद उल वली यानी हिंदुस्तान के संत, चौथा सुल्तानुल हिंद यानी भारत के आध्यात्मिक शासक, पांचवा आफताब ए जहान यानी संसार के सूरज, छठा पनाह बेकसा यानी दुखियों के मददगार, सातवां ताज उल आशिकीन यानी प्रेमियों के ताज। ख्वाजा साहिब की तालीमी विरासत। ख्वाजा साहिब रूहानियत से सराबोर थे। आपकी तालीम इन किताबों में दर्ज है: गंजे असरार, अनीसुल अरवाह, कशफुल असरार, रिसाला तसव्वुफ़ मंजुम, रिसाला आफाक ओ अनफुस, दीवान मुइन, इसरार हकीकी, हदीस उल मारिफ।